Hello and welcome back friends to your trading channel Trading with Rohan. दोस्तों, हम अक्सर मिस्टेक कर लेते हैं कि डिमांड एंड supply जोन कैसे फॉर्म होता है और कहाँ पे हो रहा है। तो दोस्तों, जो लोग मिस्टेक कर रहे हैं हमको उनकी मिस्टेक से सीखना है एंड वो किस तरह से जोन को थिंकिंग कर रहे हैं वो भी हम देखेंगे। तो हमको यहाँ पे मिस्टेक्स को अवॉइड करने हैं ताकि हमको एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सके। तो दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि आप जहाँ से निफ्टी को शॉर्ट करते हो या पुट बाय करते हो, ज़्यादातर टाइम मार्केट वहाँ से रिवर्स हो जाती है, या आप कॉल बाय करोगे तो वहाँ से मार्केट एक डाउनवर्ड ट्रेंड में चली जाती है। वो क्यों जाती है? क्योंकि आपका identification of supply and demand zone accurate नहीं है या करेक्ट नहीं है। तो दोस्तों, आज हम यही एक कॉन्सेप्ट सीखने वाले और मैं आपको कॉन्सेप्ट के थ्रू इजी वे में बता दूंगा कि आपको डिमांड जोन किस तरह से फॉर्म करवाना है या कहां पे मार्किंग करनी है। तो चलिए दोस्तों, विदाउट टाइम वेस्ट की हम आगे बढ़ते हैं एंड हम 30 मिनट्स के बैंक निफ्टी के चार्ट में देखेंगे। तो दोस्तों, आपको हमेशा हायर टाइम फ्रेम में जोन्स की मार्किंग करनी है एंड then आपको लोअर टाइम फ्रेम में इस जोन पे ट्रेड करना है और किस तरह से ट्रेड करना है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मिल रहा है, एक बड़ा सा वीक है। देन देखिए, ये जोन पे कभी मार्केट ने ऊपर साइड या अप साइड मूवमेंट ही नहीं दी, जब दी तब यहाँ पे एक फॉल आया। तो देखिए, ये जोन फॉर्म होता जा रहा है। अब क्या हो रहा है यहाँ पे देख लीजिए, ये एक supply जोन फॉर्म हुआ। कैसे फॉर्म हुआ, क्यों फॉर्म हुआ, ये हम देखते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे एक बहुत बड़ा विक है। विक इंडिकेट्स लाइक यहाँ पे सेलर्स लोग ने बायर्स को बहुत ही प्रेशराइज कर दिया है। यहाँ पे फॉल के बाद बायर्स टेक ओवर करना चाह रहे थे इस जोन पे, बट सेलर्स ने मना कर दिया कि नहीं, ये जोन के ऊपर हम आपको नहीं जाने देंगे। देन कैंडल को नीचे आना पड़ा। देन अगेन बायर्स ने पुल अप किया, देन अगेन ये जोन पे सेलिंग प्रेशर देखने मिला, देन अगेन एक पुल अप के बाद फिर से सेलिंग प्रेशर, देन एक बहुत अच्छी रैली मिली, बट रैली के बाद अगेन एक गैप डाउन ओपन हुआ, देन मार्केट वेंट डाउन। अब पुल बैक देखिए बहुत ही ज्यादा अच्छा था, बायर्स कंटिन्यूस ये ए जोन से बाइंग कर रहे हैं, बट सेलर्स की ताकत सबसे ज्यादा थी एंड देन एक बड़ा सा डिप आया। अब देखिए दोस्तों, पिछले चार दिनों में that is sixteenth, nineteenth, twenty and twenty one, इन चार दिनों में हमको ये एक आइडिया लग गया। अब देखिए ये चार्ट को भूल जाइए, ये चार दिनों में पता लग गया, ये वाले बॉक्स को देखिए हमको पता लग गया कि ये जोन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है, इसके ऊपर मार्केट नहीं जा पा रहा है ऑन थर्टी मिनट्स टाइम फ्रेम। और एक इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बता दूं, ये जोन भी एक अच्छा खासा सब डिमांड जोन है। क्यों? क्योंकि यहाँ से मार्केट नीचे नहीं जा रहा है ये जोन। तो आपको अब पता लग चुका है supply जोन कौन सा है, डिमांड जोन कौन सा है। तो हम क्विकली ड्रॉ कर लेते हैं supply and demand zone on chart, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पे supply and demand जोन को ड्रॉ कर दिया। अब हमको इसके बेस पे ही trading करनी है दोस्तों। अब आपको पता लग चुका है कि यहाँ से मार्केट एक बार बाउंस दिया, सेकंड टाइम बाउंस दिया, थर्ड टाइम बाउंस दिया, fourth time and fifth time bounce दिया। बट जब कभी मार्केट इसको क्रॉस करेगा, मैं अपनी कोई भी कॉल वाली पोजीशन या अपसाइड की पोजीशन नहीं लूंगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ताकत थी बायर्स में वो ख़त्म हो चुकी है, जिसकी वजह से मार्केट यहाँ से ड्रॉप डाउन किया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट ने ये कैंडल पे दिखा दिया है कि ड्रॉप डाउन है एंड then एक बिग कैंडल आई। बड़े कैंडल के बाद देखिए बायर्स ने यहाँ पे भी पुश करने का ट्राई किया है ये जोन पे, बट वो लोग नहीं कर पाए and then again there was a brutal fall. तो आपको पता लग चुका है ये जोन से मार्केट हमेशा नीचे ही गया है। अब देखिए दोस्तों क्या हो रहा है, जब यहाँ से पुल बैक आया तो मार्केट ने ज़्यादातर टाइम ये जोन में स्पेंड किया है, यानी कि सबसे ज़्यादा कैंडल कहाँ पे टाइम अपना स्पेंड कर रहे हैं, that would be a demand zone और it would be a supply zone. तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि एक डिमांड जोन बनता हुआ दिख रहा है। अब देखिए आपको आइडेंटिफिकेशन किस तरह से करना है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पे विक बना, that means यहाँ पे बायर्स ये चाह रहे कि मार्केट यहाँ से अपसाइड जाए, but again down, then again upside, यानी कि कैंडल्स काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पे स्पेंड कर रहे हैं, then again a fall. अब देखिए दोस्तों क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे एक बड़ी सी रैली आई, रैली के बाद देखिए सपोर्ट भी कहाँ पे लिया गया, यहाँ पे। क्यों? क्योंकि कैंडल्स ने सबसे ज़्यादा टाइम यहाँ पे स्पेंड किया है। अब आपको पता लग चुका कि ये जोन का इंपॉर्टेंस क्या है। ये जोन आपको अभी इतना ही देखना है चार्ट, आगे का चार्ट मत देखिए। अब आपको पता लग चुका कि ये जोन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ से एक रीटेस्ट होके ब्रेकआउट मिल रहा है तो अगर नेक्स्ट कैंडल एक हायर हाई फॉर्मेशन में मिल रहा है तो मैं यहाँ पे अपसाइड का ट्रेड लूंगा। तो देखिए दोस्तों फिर क्या हुआ, मार्केट अपसाइड गया। क्यों? क्योंकि ये जोन को उसने क्लियर आउट किया है। Then again देखिए सपोर्ट भी यही जोन पे मिला है एंड यहाँ के बाद एक अच्छी खासी रैली मिली है। तो दोस्तों आपको मैंने पहले भी कहा था चार दिन का चार्ट है, चार दिन के चार्ट में आपको फिर से रेजिस्टेंस दिख रहा है। तो आप यहाँ पे बाइंग नहीं करोगे दोस्तों। बाइंग कब करनी है? जब यहाँ से इस तरह का कुछ ब्रेकआउट हो, यहाँ पे, यहाँ पे एक अच्छी बड़ी candle which would be a bullish candle formation हो रहा है, तब जाके आप बाइंग करोगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमको फिर से एक वीक देखने मिली, जो वीक हमको यहाँ पे देखने को मिली थी। उसके बाद देखिए मार्केट एक प्रेशर में आ गया, तो यहाँ पे भी देखिए मार्केट एक प्रेशर में ही है। अब फिर से ये जोन पे फिर से एक सेलिंग प्रेशर, थोड़ा हल्का सा सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है आज भी। तो दोस्तों आपको हमेशा जोन को आइडेंटिफाई करना होगा। यहाँ पे आपको ट्रेड किस तरह से करना है, जब कभी भी आपको इस तरह का जोन मिले तो आप एक बेरिश ट्रेड लोगे एंड जहाँ पे भी कैंडल्स पे बाउंस मिल रहा है यानी कि ज़्यादातर बाइंग हो रही है, that would be a bullish trade. यहाँ पे आपको बुलिश ट्रेड लेना है। इस तरह से आपको यहाँ पे बुलिश ट्रेड लेना, कभी भी मार्केट यहाँ पे आएगा तो। देखिए दोस्तों एसएल क्या होगा, एसएल आप ये रख सकते हैं स्विंग हाई एंड अगर अगर यहाँ पे अगर आप बुलिश ट्रेड ले रहे हैं तो आपका swing low would be your SL. अगर आप यहाँ पे शॉर्ट करना चाह रहे हैं, यहाँ से मार्केट नीचे जा रहा है, then swing high would be your SL. तो दोस्तों आपको इस तरह से ट्रेड लेना है on higher time frame and then आप लोअर टाइम फ्रेम भी आप एनालिसिस कर दिए हो हायर टाइम फ्रेम पे, आप lower analysis lower time frame पे एनालिसिस कर सकते हो। देखिए दोस्तों यहाँ पे भी देखिए एक fall again rise again fall then again rise then a big fall, then देखिए मार्केट ने राइज किया, फिर then again then again upside. अब देखिए दोस्तों यहाँ पे फॉर्मेशन क्या हुआ, अब देखिए ये लोअर हाई फॉर्म कर रहा था, ठीक है, एंड लोअर लो भी फॉर्म कर रहा है, यहाँ पे लोअर लो हो रहा है। अब देखिए दोस्तों क्या हो रहा है, यहाँ पे बेस बनाया, अब ये हाई को यहाँ पे कट कर चुका है, ये high, that means market is forming higher high and यहाँ पे देखिए लोअर हाई भी फॉर्म हो रहा है। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहाँ पे भी लोअर हाई फॉर्म हुआ है बट अभी यहाँ पे हायर हाई फॉर्म नहीं हुआ है। अगर कल मार्केट इस तरह से ओपन होके फिर से नीचे जाती है देन वो इस तरह का ही trading पैटर्न बना सकती है, क्योंकि अब क्या हो रहा है, हायर हाई फॉर्मेशन नहीं हो रहा है। अगर कल मार्केट यहाँ पे फिर से हायर हाई फॉर्मेशन बनाती है देन अगेन रिट्रेस करके मार्केट अपसाइड जा सकती है। तो हमको higher high and lower high formation पे ट्रेड करना है, which would be a bullish trade. अगर लोअर लो बना रहा तो which would be a bearish trade. तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से ज़रूर कुछ सीखने मिला है। अगर सीखने मिला है तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी इस तरह के लर्निंग वीडियोस ले सकें। तो thank you friends for watching trading with Rohan.